Hello guys, welcome to your channel Doer Classes. मैं हूं देव। आज हम स्टार्ट करेंगे एक मुहिम, अ WEEKLY CURRENT AFFAIR, क्योंकि आपको पता है कि करंट अफेयर का कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस बढ़ता जा रहा है, कितना ज़्यादा उसमें क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन दिन पे दिन हर एग्जाम में कहीं ना कहीं एज इसका करंट अफेयर का ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। तो हमारे चैनल के द्वारा आपके लिए करंट अफेयर की एक वीकली हम, हम लोग हर वीक इसको डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ ये सिर्फ करंट अफेयर की क्लास नहीं होगी, उससे रिलेटेड जीएस का जितना पोर्शन उस क्वेश्चन में, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे 30 क्वेश्चन या एक वीक में 60 क्वेश्चन आपसे डिस्कस करूँगा, तो उसमें से जो क्वेश्चन, जो जिसमें से कुछ फैक्ट, बैकग्राउंड फैक्ट जो या देखा जाए तो जो उससे रिलेटेड कुछ बातें होंगी उसको भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। क्योंकि आजकल जितने क्वेश्चन बन रहे हैं, आजकल क्या हमेशा से यही ट्रेंड रहा है कि क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में जीएस के यूँ ही नहीं पूछ लिए जाते। जैसे अगर राष्ट्रपति के बारे में पूछ रहा है कि राष्ट्रपति का इलेक्शन किस आर्टिकल के तहत है या राष्ट्रपति के इलेक्शन में कौन-कौन शामिल होते हैं, तो ये दिख रहा होता है कि ये है एक तरीके से टेम्परेरी, एक तरीके से मतलब जो हमारे ट्रेडिशनल क्वेश्चन थे या पुराने जो हमारे टॉपिक है उससे रिलेटेड है। तो कहीं ना कहीं हम सोचते हैं कि ये ट्रेडिशनल चीज़ें हैं, बट वो कहीं ना कहीं रिलेटेड होता है करंट अफेयर से ही। क्योंकि अगर हमने लास्ट ईयर कई बार एग्जाम में राष्ट्रपति से रिलेटेड क्वेश्चन देखे तो हमें पता है कि 2017 में राष्ट्रपति का इलेक्शन हुआ था, तो कहीं ना कहीं हमें उसका बैकग्राउंड भी जान लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सिर्फ हमें ये रटना ज़रूरी नहीं होता कि राष्ट्रपति इस साल कौन बना, वो क्वेश्चन तो शायद ही पूछता होगा किसी एग्जाम में कि इस साल कौन राष्ट्रपति बना, वो तो हर बच्चे बच्चे को पता रहता है, बट कहीं ना कहीं उसके बैकग्राउंड से हमारे सामने क्वेश्चन दिख, देख रहे होते हैं। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए हम आज डिस्कस करेंगे कि अगर क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसके बैकग्राउंड का करंट अफेयर के साथ साथ उसका बैकग्राउंड जिन जिन क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट होगा, और साथ ही साथ सारे के सारे करंट अफेयर जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए देख लेते हैं। पहले मैं यहाँ पे वो, वो क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर लेता हूँ जो कहीं ना कहीं आ, उसका बैकग्राउंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ना ही सिर्फ करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ उससे रिलेटेड कुछ बातें इंपॉर्टेंट हैं, तो वो यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं पहले। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो बैकग्राउंड के साथ साथ चीज़। तो गाइज ये आपके सामने मैं, हालाँकि ये अभी मैं सीक्वेंस से सारे क्वेश्चन डिस्कस करूँगा, 1 से लेके पूरा का पूरा 60 तक। तो अभी ये ट्वेंटियथ क्वेश्चन मैंने इसलिए उठाया है क्योंकि इसका बैकग्राउंड बहुत जानना ज़रूरी है और इसके, इससे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखने को मिल रहे होते हैं। काउंसिल से जो जोनल काउंसिल्स हमारे यहाँ भारत में बनाई जाती हैं, तो उससे चलिए पहला क्वेश्चन जैसा कि यहाँ पे हमने डिस्कस करने के लिए मैंने खोला है, किस राज्य ने उत्तर पूर्व परिषद यानी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल की सिक्सटी पूर्ण बैठक की मेजबानी की? तो इसका आंसर है मेघालय ने, ठीक है। तो इसका आंसर मेघालय ने, बट यहाँ पे ये डिस्कस करना जरूरी है कि ये क्षेत्रीय काउंसिल आखिरकार होती क्या है। तो हम आपको बता देना चाहते हैं कि सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, याद रखें सातवां संविधान संशोधन 1956 में हुआ था, राज्य पुनर्गठन अधिनियम उसके तहत सामने आया, जिसके तहत पाँच क्षेत्रीय काउंसिल बनाई गई। ये क्षेत्रीय काउंसिल इसलिए बनाई जाती हैं जिससे उस आसपास के राज्यों में एक तरीके से समन्वय स्थापित हो सके, उनके बीच डिस्कशन हो सके, जिससे उनके जो बॉर्डर डिस्प्यूट रहते हैं, यानी राज्यों के बॉर्डर डिस्प्यूट जो होते हैं आपस में कि ट्रेड से रिलेटेड या नदियों से रिलेटेड, कुछ भी किसी भी चीज़ से रिलेटेड, कहीं ना कहीं उनके बीच एक भावनात्मक संबंध स्थापित हो सके, सीमा का विवाद खत्म हो सके और विकास संबंधी वो लोग आपस में मिलके एक विकास संबंधी योजनाएँ बना सकें। क्योंकि कहीं ना कहीं जो सेंटर में होता है, जैसे यूपी की बात की जाए तो अगर लखनऊ उसका आ, उसकी राजधानी है तो उसके आसपास के क्षेत्र या बड़ी-बड़ी सिटी के आसपास के क्षेत्र तो डेवलप हो जाते हैं, बट कहीं ना कहीं दो राज्यों का जो बॉर्डर होता है एरिया, वहाँ तक योजनाएँ बहुत अच्छे तरीके से नहीं पहुँच पाती और पिछड़ा का पिछड़ा रह जाता है। तो मैंने यहाँ पर डिस्कस किया कि सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1956 के तहत राज्य पुनर्गठन अधिनियम सामने आया। तो यहाँ पे यह भी जानना जरूरी है कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम आया कब, उसके तहत पहला भाषाई राज्य आंध्र प्रदेश को बनाया गया और उसी के तहत राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत पाँच क्षेत्रीय काउंसिल या जोनल काउंसिल परिषद की स्थापना की गई, जिसमें north east, western, southern and central council, ठीक है। तो north zone, eastern zone, western zone, southern zone और सेंट्रल जोन। तो आपसे यह भी पूछ सकता है कि टोटल नंबर ऑफ काउंसिल कितनी है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं total number of zonal council हमारे पास छह हैं, लेकिन 1956 के तहत पांच जोनल काउंसिल बनाई गई और उसके पश्चात 1971 के तहत उत्तर पूर्व राज्य पुनर्गठन अधिनियम, जिसके तहत ये एनईसी यानी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का गठन हुआ, ठीक है। तो अभी इस पे आते हैं, एनईसी पे बाद में बात करते हैं। पहले क्षेत्रीय काउंसिल की जोनल काउंसिल जो होती हैं उनके हम लोग मुख्यालय की बात कर लेते हैं और उसके तहत कौन-कौन से राज्य कनेक्टेड हैं। तो नॉर्थ जोन में बिहार, झारखंड, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल, वेस्टर्न जोन में गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दमन द्वीप, दादरा नागर हवेली, साउथर्न जोन में तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरला एंड पुदुचेरी, ठीक है। छह टोटल हैं साउथर्न जोन में। सेंट्रल जोन में आप समझ ही रहे होंगे, central zone one of the most important, क्योंकि हिंदी भाषी क्षेत्र में ये अक्सर सेंट्रल जोनल पूछ लेता है, सेंट्रल काउंसिल के जो राज्य हैं उनके सदस्य पूछ लेता है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ यूपी, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये टोटल चार राज्य हैं जो सेंट्रल काउंसिल के तहत, सेंट्रल जोन के तहत आते हैं, ठीक है। और साउथर्न जोन, साउथर्न जोन हमने डिस्कस कर लिया। नॉर्थ जोन के तहत सात स्टेट आते हैं, याद रखें नॉर्थ जोन भी कभी-कभी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान आप मैप के हिसाब से याद भी कर सकते हैं, हिमाचल प्रदेश के साथ दिल्ली और चंडीगढ़। तो याद रखें नॉर्थ जोन में दिल्ली आता है नॉर्थ जोनल काउंसिल के तहत। अब बात कर लेते हैं इनके हेडक्वार्टर। तो ऑब्वियस है नॉर्थ जोन का हेडक्वार्टर दिल्ली होगा और हमारे सेंट्रल जोन का हेडक्वार्टर याद रखें इलाहाबाद है, ठीक है। एंड ईस्ट में जो पड़ता है यानी जिधर कोलकाता, ठीक है, जहाँ पे हमारा वेस्ट बंगाल वगैरह भी राज्य, चार राज्य हैं, और वेस्टर्न जोन में, अ, मुंबई और southern zone Chennai, as we know that. और इसके मेंबर की बात कर लेते हैं अगर, तो मेंबर में आप याद रखें इसका अध्यक्ष यानी हर क्षेत्रीय काउंसिल का अध्यक्ष हमारा होम मिनिस्टर ही होगा। तो विदाउट डाउट उसको क्लिक करें। याद रखें क्षेत्रीय परिषद में जितने हमने पांच क्षेत्रीय परिषद डिस्कस किए उनका अध्यक्ष होम मिनिस्टर होगा, और साथ ही साथ अन्य सदस्यों में सारे सीएम, मोस्टली दो, अ, मिनिस्टर शामिल होंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल सारे शामिल होंगे। तो आपसे जनरली क्वेश्चन पूछ लेता है कि क्षेत्रीय काउंसिल जो है उनका सभापति कौन होता है। तो सभापति याद कर लें केंद्रीय home minister, central home minister, central home minister इसका सभापति होता है। तो अब बात कर लेते हैं जो क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे कि ये जो एनईसी यानी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का गठन कब हुआ। नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का गठन 1971 के अधिनियम के तहत यानी नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर पूर्व राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत 1971 में सामने आया। और इसमें उस समय याद रखें क्वेश्चन को दिमाग में रखते हुए उसका जरूर आप आंसर दें, क्योंकि शुरू में कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि नॉर्थ ईस्ट काउंसिल जब 1971 में बना तो उसमें कितने स्टेट शामिल थे। तो टोटल नॉर्थ ईस्ट के सात स्टेट शामिल थे। आपको पता है नॉर्थ ईस्ट के सात स्टेट के बारे में, टोटल आठ स्टेट उसके तहत काउंट किए जाते हैं, बट सात स्टेट कौन-कौन से आपको जनरली पता ही होना चाहिए। अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय एंड असम, ठीक है। एंड आफ्टर that उसके मेंबर कौन होंगे, ये one of the most important question है। तो मेंबर सारे सीएम, राज्यपाल सारे, याद रखें मैंने क्षेत्रीय काउंसिल के तहत जिसमें पांच काउंसिल की बात की वहां पे राज्यपाल की बात नहीं की। यहाँ पे सारे के सारे राज्यपाल भी इसके तहत शामिल होंगे, सारे सीएम भी शामिल होंगे और केंद्र से वही लोग शामिल होंगे जिसको राष्ट्रपति मनोनीत करेगा, ठीक है। तो राष्ट्रपति जनरली चार लोगों को मनोनीत करता है, अपॉइंट करता है, एक अध्यक्ष और तीन मेंबर के रूप में केंद्र से आते हैं इस क्षेत्रीय काउंसिल में, मतलब राज्य पुनर्गठन या नॉर्थ ईस्ट काउंसिल जो कहा जाए, क्षेत्रीय जोनल काउंसिल हमने पांच वहां पे डिस्कस कर ली और ये छठी यहाँ पे है। तो नॉर्थ ईस्ट काउंसिल आप याद रखें राष्ट्रपति केंद्र से मनोनीत करता है। और इस बार की काउंसिल में हमारे जो अध्यक्ष थे यानी जो शामिल हुए थे इस बार की काउंसिल में, तो वो शामिल हुए थे हमारे आ, आ, वही हमारे सेंट्रल होम मिनिस्टर, ठीक है।
तो हमने यहाँ पे सारी चीज़ें डिस्कस कर ली, उसके तहत कितने कितने मेंबर हैं सारी चीज़ें हमने देख ली। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य में रहने वाले यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यक का दर्जा दिया? अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि किसने दिया, तो यहाँ पे मैं आंसर बता देना चाहता हूँ, गुजरात में ऐसा पहली बार ऐसा हुआ कि यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यक का दर्जा दिया गया राज्य के द्वारा। तो याद रखें, सेंट्रल के द्वारा यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यक का दर्जा नहीं मिला, वो पारसियों को मिला हुआ है, जिसे जीरोएस्ट्रियन भी कहते हैं। मतलब इंग्लिश में आप जरूर याद कर लें, क्योंकि कभी-कभी क्या हो जाता है कि पारसी का कुछ डबल मीनिंग कुछ लिख जाता है, तो उसकी वजह से आप लड़के को कंफ्यूज हो जाता है, तो वो याद रखें। पारसी, यानी मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि अगर सेंट्रल की बात की जाए तो सेंट्रल के तहत यानी national commission for minority act 1992, यहाँ पे एक्ट का सन भी जानना बहुत ज़रूरी है कि माइनॉरिटी एक्ट कब आया। तो national commission for minority act 1992 के सेक्शन टू सी के तहत छह समुदायों को, छह धर्मों को माइनॉरिटी का दर्जा दिया गया है, जिसके तहत मुस्लिम, बौद्ध, सिख, ईसाई, पारसी और सबसे लास्ट में 2015 में आ, सुप्रीम कोर्ट ने जैन धर्म को भी अल्पसंख्यक का दर्जा दिया। तो याद रखें कि मिनिस्ट्री ऑफ, इसके तहत मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर भी बनाई गई है, उसमें यहूदी नहीं शामिल हैं। याद रखिएगा, central national commission for minority act उन्नीस सौ बानवे के तहत यहूदी शामिल नहीं है। तो यहाँ पे ये जानना बहुत ही ज़रूरी था। तो यहाँ पे गुजरात आंसर सही है। यहाँ पे मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि मिनिस्ट्री ऑफ जो माइनॉरिटी अफेयर है उसके हमारे मंत्री कौन है, मुख्तार अब्बास नकवी साहब जी इसके मंत्री हैं इस वक्त, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं इसके तहत। अब जैसे ये क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक ने बिहार के भोजपुर क्षेत्र के शाहबाद में सोन नहर के पक्कीकरण परियोजना की कितनी रकम की मंजूरी दी है? तो यहाँ पे आंसर है 352 मिलियन डॉलर, ठीक है, तीन सौ बावन मिलियन डॉलर। तो यहाँ पे मैंने ये क्वेश्चन इसलिए भी इंपॉर्टेंट के तहत ये डाला है क्योंकि अक्सर आ, ये, हालांकि ये देखा जाए तो इन्होंने यहाँ पे पैसे देने की मंजूरी दी है, बट ये इनसे आपसे ये नहीं पूछेगा कितने पैसे की मंजूरी दी है। ये पहली बात तो ये क्वेश्चन यहाँ पे ये बनेगा जो क्वेश्चन में ही हमने डाल रखा है कि एशियाई बैंक ने अभी किस राज्य के या किस क्षेत्र के, किस राज्य को एक तरीके से पक्कीकरण परियोजना के लिए मुहिम को चलाने के लिए, या आपसे ये पूछ लेगा कि पक्कीकरण परियोजना किस राज्य से संबंधित है, वो बिहार राज्य से संबंधित है, एडीबी बैंक ने बिहार राज्य को, तो इस तरीके से आप क्वेश्चन से ही आंसर समझ पाएंगे। आपसे नो डाउट कि आपसे कोई रकम नहीं पूछेगा जनरली, जहां तक कि स्टैंडर्ड क्वेश्चन की बात की जाए तो रकम कभी नहीं जल्दी पूछता है, बट कभी कभी कुछ एग्जामों में ये देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पे ये जानना ज़्यादा ज़रूरी है कि एशियाई डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है या इसके प्रेसिडेंट कौन है या एक तरीके से इसकी स्थापना कब हुई थी, इस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिल रहे होते हैं। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना 19 दिसंबर 1966 यानी उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ को मनीला, मनीला आपको पता होगा किसकी राजधानी, किस कंट्री की राजधानी मनीला है, वो है फिलीपींस। तो यहाँ पे से आपको दूसरा क्वेश्चन यही पता चल जाएगा कि मनीला फिलीपींस की राजधानी, ठीक है, वहाँ पे एडीबी बैंक यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई, क्षेत्रीय विकास बैंक, ठीक है। इसके प्रेसिडेंट आप याद कर लें, यहाँ पे कभी कभार पूछ लेता है, तो एडीबी बैंक के प्रेसिडेंट इस समय है टाके हिको, टाकेहिको नकाओ, टाहेकिको नकाओ, T A K E H I K O, तो ताकेहिको नकाओ, ठीक है। जैसे ताइवान है उसी तरीके से टाहे, टाकेहिको नकाओ इस समय प्रेसिडेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? ये जुलाई में ही आपने आसपास की डेट में ज़रूर सुना होगा, तो याद कर लें यहाँ पे विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। यहाँ पे सिर्फ ये जानना जरूरी नहीं कि विश्व जनसंख्या दिवस मनाया कब जाता है, ये तो मोस्ट प्रोबेबली हर, हर स्टूडेंट को, ज़्यादातर स्टूडेंट को याद ही हो जाता है कि 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। बट यहाँ पे ये जानना जरूरी है कि विश्व जनसंख्या दिवस कब से मनाना शुरू किया गया, किसके द्वारा इसकी शुरुआत की गई, क्यों विश्व जनसंख्या दिवस मनाने की शुरुआत की गई, ये सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए क्वेश्चन आता है। तो आपको बता देना चाहता हूँ 1989 में यूएन की एक गवर्निंग काउंसिल है, ठीक है, तो the governing council of the United Nation Development Programme के तहत 1989 में, ठीक है, 1989 में ये स्टार्ट किया गया वर्ल्ड डेवलपमेंट, वो सॉरी वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के नाम से ये मनाए। इसकी थीम ये रहती है कि पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाए, परिवार नियोजन किया जाए। तो इस तरीके से ये पूछ भी सकता है कि कब से स्टार्ट किया गया, तो उन्नीस सौ नवासी में। और ये उसी दिन से क्यों स्टार्ट किया गया ये भी यहाँ पे जानना जरूरी है, क्योंकि एक दिन है जिसे हम मनाते हैं 5 मिलियन डे के नाम से, 5 बिलियन डे, 5 बिलियन मतलब 500 करोड़, तो 5 बिलियन डे के नाम से हम मनाते हैं 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को। 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को ऐसी क्या खास बात हुई थी ये भी जानना जरूरी है। 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को हम लोग 500 करोड़ पॉपुलेशन हो गई थी पूरे विश्व की जनसंख्या, 5 बिलियन पॉपुलेशन हो गई थी, इसीलिए उसे 5 बिलियन डे के नाम से मनाया जाता है। 1950 की बात की जाए तो 1950 में हम लोग 250 करोड़ जनसंख्या वर्ल्ड की थी, और वही 37 साल बाद 11 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को हम सीधा 500 करोड़ डबल हो गए। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि संसाधन सीमित हैं विश्व के, और उसी संसाधन, सीमित संसाधन के तहत जनसंख्या को पूर्ण तरीके से एक खाद्यान्न मिल सके, सारी चीज़ें मुहैया कराया जा सके, उसको मद्देनज़र रखते हुए वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाता है। और यहाँ पे ये भी जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे की इस साल 2018 की थीम क्या थी, क्योंकि आजकल एग्ज़ाम का कहीं ना कहीं मोटो यही टफ थोड़ा एग्जाम अगर होता है, थोड़ा अच्छे क्वेश्चन बनाने की कोशिश अगर की जाती है, थोड़ा टफ क्वेश्चन बनाने की कोशिश की जाती है जब, तो थीम पूछ लेता है। तो इस साल 2018 की थीम थी family planning is a human right, ठीक है, फैमिली प्लानिंग हमारा ह्यूमन राइट है, ठीक है, तो फैमिली प्लानिंग करें और ये थीम थी हमारी family planning is a human right. Okay, after that हम बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, जो कि है फसाई से। आपको पता होना चाहिए food safety and standard authority of India. आप वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं खींचेगा, डोंट वरी अबाउट दैट. हम यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन पार्ट वन में डिस्कस करेंगे, पार्ट टू में हम उसके बाद थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, पूरा वीक का खत्म हो जाएगा। बट कुछ क्वेश्चन सात से आठ क्वेश्चन ऐसे हैं जहाँ पे ज़्यादा बैकग्राउंड डिस्कस करने की ज़रूरत है। आगे हम अभी जल्दी जल्दी कर लेंगे, इसलिए मैं उनतीस नंबर का क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ, उसके पश्चात मैं तीस नंबर का क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट ज़्यादा है, जिसका बैकग्राउंड आपको जानना ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए इतना थोड़ा टाइम लग रहा है हर क्वेश्चन में। आगे हम जल्दी जल्दी जो स्पोर्ट के क्वेश्चन है उससे रिलेटेड जल्दी जल्दी, और जो डायरेक्टली फैक्ट है उसका कुछ खास बैकग्राउंड ना के बराबर बन रहा है, तो हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कि फसाई है क्या। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इस साल के लिए क्वेश्चन है, क्योंकि आप अक्सर हर रैपर जितने भी खा, खाद्य सामग्री है उसका जब भी आप प्रोडक्ट खरीदते होंगे, जो रैपर में आप देखते होंगे एक ब्लू, ओ सॉरी, एक ग्रीन एंड एक रेड मार्क आप देखते होंगे, एक ब्रैकेट बना रहता होगा, एक वर्ग के अंदर एक आ, क्या नाम है, गोला बना रहता होगा, एक ठीक है सर्कल बना रहता होगा। तो अगर ग्रीन है तो वो टोटली वेजिटेरियन सामान है, और टोटल अगर रेड है तो वो नॉन वेजिटेरियन उसमें यूज़ किया गया है। तो फसाई के द्वारा इस साल ये भी कहा गया है कि हर प्रोडक्ट में क्या-क्या चीज़ें यूज़ होती हैं वो चीज़ें यहाँ पे डालना इंपॉर्टेंट कर दिया है, ठीक है। ये यूपीएससी का काफ़ी पहले का क्वेश्चन है, 2010 या 2015 में पूछा गया था। तो यहाँ पे food safety standard authority of India की हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, food safety authority, food safety and standard authority of India ने स्वास्थ्य एफएमसीजी खाद्य पदार्थों के लिए कौन सा आंदोलन शुरू किया? तो यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ, द ईट राइट मूवमेंट शुरू किया गया है। ईट राइट मूवमेंट का मेन मकसद क्या है कि ईट हेल्दी और ईट सेफ, ठीक है, इस तरीके का ये आंदोलन शुरू किया गया। वो छोड़िए, आंदोलन यहाँ पे इंपॉर्टेंट तो था ही जो था। यहाँ पे ये जानना भी जरूरी है कि फसाई किस मंत्रालय के तहत आता है, तो ministry of health and family welfare. इस साल यूपीएससी में भी ये क्वेश्चन देखने को मिला। Ministry of health and family welfare ये मिनिस्ट्री के तहत आता है और इसका हेडक्वार्टर आपको बता देना चाहता हूँ न्यू दिल्ली में है। और इस समय इसके चेयरपर्सन आसिम बहुमुना जी हैं, आसिम बहुमुना जी इस वक्त इसके चेयरपर्सन हैं। तो ये था इसमें जानने लायक। और यहाँ पे ये भी जानने लायक है कि इसका एम क्या है। इस आंदोलन का एम ये है कि सॉल्ट, याद रखें, शुगर, सॉल्ट, शुगर एंड ऑयल, यानी नमक, चीनी और तेल की खपत को 30% तक कम करना, ठीक है। तो ये इतनी सारी बातें हो गई फसाई के बारे में। तो फसाई का जो एफएमसीजी प्रोग्राम है तो उसके तहत क्या आंदोलन चलाया गया, ठीक है। तो आगे डिस्कस कर लेते हैं। थर्टीएथ क्वेश्चन, लोनली प्लैनेट, याद रखें लोनली प्लैनेट दुनिया भर के यात्रियों द्वारा इसे बाइबल माना जाता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की जाती हैं अबाउट कौन सा जगह घूमनी चाहिए वगैरह वगैरह। तो लोनली प्लैनेट की शीर्ष पाँच, याद रखें वो पाँच उन्होंने टॉप फाइव टॉप टेन की एक लिस्ट निकाली है, जिसके तहत 2018 वेस्ट इन एशिया के तहत एक लिस्ट सूची जारी की गई है, जिसमें भारतीय गंतव्य में चौथा सबसे अच्छा पर्यटन स्थान घोषित किया गया, तो वो कौन सा है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें। यहाँ पे हमने पश्चिमी घाट भी डाल रखा हुआ है, बट पश्चिमी घाट के तहत अजंता की गुफाएँ चौथा ऐसा है। तो यहाँ पे ये भी जानना जरूरी है कि फर्स्ट नंबर पे कौन, एशिया एटीन वेल्ट इन एशिया का फर्स्ट नंबर घोषित किया गया है साउथ कोरिया को, सेकंड नंबर उज्बेकिस्तान और थर्ड नंबर पे हो ची मिन जो वियतनाम की एक सिटी है। तो याद रखें तीन चीज़ें। तो लोनली प्लेनेट दुनिया भर के यात्रियों के लिए बाइबल माना जाता है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दुनिया भर के यात्रियों के द्वारा किस बुक को या किस उसको एक तरीके से ये संस्था या जो निकाली जाती है एक पूरा इसका कि टॉप पे कौन है वगैरह वगैरह एक लिस्ट निकाली जाती है, तो किसको माना जाता है, तो वो है लोनली प्लेनेट। उसकी वजह से हमारे भारत में एक तरीके से पर्यावरण बढ़ेगा, ठीक है। और पूरे के पूरे पश्चिमी घाट की अगर बात की जाए तो आप जानते हैं कि पश्चिमी घाट हमारे हिमालय से भी बहुत ज़्यादा पुराना है। आपको पता होगा कि गोंडवाना संरचना के तहत जब यूरेशियन प्लेट से हमारी भारतीय प्लेट टकराती है तो जाकर हिमालय पर्वत की स्थापना होती है। तो आपसे कभी कोई पूछ लेता है कि इनमें से सबसे पुराना पर्वत कौन सा है, तो आप हिमालय पर्वत तो ठीक है जो है सो है, बट अगर अरावली या पश्चिमी घाट आता है तो आप उसे ज़्यादा पुराना मारेंगे, ठीक है, आप ऑप्शन में। आगे चलिए, अब हम शुरू से डिस्कस कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। ये थे टोटल पाँच छः क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट, जिनका बैकग्राउंड जानना जरूरी था। अब चलिए छोटे क्वेश्चन हैं जिनको डिस्कस कर। तो यहाँ पे हम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इस हफ्ते रहे, तो तेलंगाना और आंध्र प्रदेश राज्यों के हैदराबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली? तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ टी बी रामाकृष्णन के द्वारा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के जो हैदराबाद उच्च न्यायालय, अभी इन दोनों का राज्यों का, तो टोटल अभी प्रॉक्स भारत में टोटल हाई कोर्ट कितने हैं ये आपको पता होना चाहिए। 24 हाई कोर्ट हैं बहुत। हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन हमारा ये कहता है कि हर राज्य के पास अपना हाई कोर्ट होना चाहिए, बट बाद में सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत दो राज्यों का एक या कई राज्यों का एक हाई कोर्ट हो सकता है, इस तरीके का चीज़ें डाल दी गई। तो आज प्रेजेंट में हमारे पास टोटल 24 हाई कोर्ट हैं। आगे डिस्कस ना करते हुए चलिए अगले क्वेश्चन में पहुंचते हैं। नेशनल एनजीटी के अध्यक्ष की नियुक्ति किस नियुक्ति मतलब अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए, तो आपको बता देना चाहते हैं राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है उसके आदर्श कुमार गोयल अभी अभी जस्ट अध्यक्ष चुने गए। पाकिस्तान के विधानसभा चुनाव लड़ने वाले अल्पसंख्यक समुदाय में से पहला कौन ऐसा बन गया है जो वहाँ का अल्पसंख्यक समुदाय में से पाकिस्तान में जाकर उन्होंने चुनाव लड़ा, तो सुनीता परमार। याद रखें इसे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस साल में भी पूछ भी सकता है जो भी एग्जाम आगे के आने वाले हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं। बीसीसी यानी प्रसार सामग्री शिकायत परिषद के नए सदस्य के रूप में नियुक्ति की गई हमारे उदय के वर्मा के द्वारा। ठीक है, उदय के वर्मा नए हमारे उदय के वर्मा नए हमारे सदस्य के रूप में नियुक्त हुए हैं बीसीसी के। वहीं केंद्र सरकार के मुडुमलाई टाइगर रिजर्व यानी एमटीआर के आसपास एक इको सेंसिटिव जोन बनाया गया है, ईएसजेड के रूप में एक क्षेत्र घोषित किया गया है। तो वह किस राज्य में? मेनली यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि मुडुमलाई टाइगर रिजर्व कहाँ है, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जा सकता है क्योंकि अभी अभी यहाँ पे एम एस जेड बनाया, ई सॉरी ई एस जेड बनाया गया है, तो ये आपको पता होना चाहिए किस राज्य में है, ये है तमिलनाडु में। ठीक है, तो तमिलनाडु में है। आपको यहाँ पे ये भी जानना जरूरी है कि लास्ट टाइगर रिजर्व, कई एग्जामों में मैंने लगातार नोटिस किया है कि लास्ट टाइगर रिजर्व जरूर पूछ लेता है। हालांकि आपको बता देना चाहता हूँ कि भारत में इस समय टाइगर रिजर्व की संख्या टोटल फिफ्टी है और लास्ट टाइगर रिजर्व हमारा आ अरुणाचल प्रदेश के कामलांग टाइगर रिजर्व को बनाया गया, लास्ट एकदम लेटेस्ट टाइगर रिजर्व है ये। तो फिफ्टी टाइगर रिजर्व है हमारा कामलांग टाइगर रिजर्व आंध्र प्रदेश का। ठीक है, तो ये जो हमारा मुडुमलाई टाइगर रिजर्व है, आपसे ये भी पूछ सकता है कि ये किस बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत आता है, तो आपको बता देना चाहता हूँ नीलगिरी बायो नीलगिरीज बायो रिजर्व के तहत ये आता है और साथ ही साथ ये वन्य जीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान में भी शामिल है। तो मुदुमलाई राष्ट्र आप नेशनल पार्क भी बोल सकते हैं, ये बायोस्फीयर के अंतर्गत भी आता है एक। ठीक है, तो आगे बात करते हैं, कौन सा शहर, याद रखें सिटी की बात यहाँ पे कर रहा है, नई भारत के लिए डेटा पर अंतर्राष्ट्रीय गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी किस शहर ने की है, तो आपको बता देना चाहता हूँ ये है न्यू दिल्ली। हालांकि मोस्ट प्रोबेबली जब न्यू दिल्ली का ऑप्शन रहे तो आप वो चीज़ें आपको हालांकि बैकग्राउंड बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे बहुत सारे हेडक्वार्टर ज़्यादातर न्यू दिल्ली में है, उनका सम्मेलन भी ज़्यादातर चीज़ों के, क्योंकि राष्ट्रीय राजधानी है हमारी न्यू दिल्ली, तो वहाँ पे होता ही रहता है। तो न्यू दिल्ली। आगे बात कर लेते हैं हम सी आर ओ की बात कर लेते हैं, यानी ना, नागरिक उड्डयन अनुसंधान संस्थान है, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी स्थापना किस हवाई अड्डे के आसपास हमारे ए ए आई यानी भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण, ठीक है, के द्वारा की गई, तो आपको बता देना चाहता हूं ये है बेगमपेट हवाई अड्डा। ठीक है, बेगमपेट हवाई अड्डा में। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन जानना जरूरी है कि ठीक है, ये बेगमपेट हवाई अड्डा के पास हमने सी आर ओ की स्थापना तो की, नागरिक उड्डयन अनुसंधान संस्थान की, बट ये किस स्टेट में पड़ता है बेगमपेट हवाई अड्डा, तो आपको बता देना चाहता हूँ बेगमपेट हवाई अड्डा तेलंगाना में पड़ता है। ठीक है, इसका एक तरीके से यहाँ पे स्टार्ट किया गया। आगे बात कर लेते हैं। तुर्की के FIG artistic gymnastic world challenge cup 2018 के वेल्ट इवेंट में किस भारतीय जिम्नास्टिक ने स्वर्ण पदक जीता? तो आपको पता होना चाहिए दीपा करमारकर ने इस साल हमारे स्वर्ण पदक जीता। Artistic gymnastic world challenge cup 2018 जो तुर्की में आयोजित हुआ। ठीक है, आगे बात करते हैं कौन सा देश सत्रहवें विश्व संस्कृत सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। हमने यहाँ पे भारत ऑप्शन इसलिए डाला है क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट के दिमाग में ये रहता है कि अब सांस्कृतिक, संस्कृत सम्मेलन है जिसे डब्ल्यू एस सी कहा जाता है, 2018 की मेजबानी ये पिछले सत्रह सालों से लगातार आयोजित किया जा रहा है हमारी संस्कृति, संस्कृत की एक तरीके से बढ़ावा देने के लिए। तो अक्सर स्टूडेंट क्या करेंगे, बहुत खींच के भारत नहीं तो अप्रॉक्स उसी के आसपास के देश को टिक कर देंगे। बट यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इस साल कनाडा में one of the most important, आप ये इसे टिक कर लें, one of the most important, तो सत्रहवें विश्व सम्मेलन का आयोजन हमारे कनाडा में किया गया। एंड मुड्डा कलन मैथ्यू जैकब, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, तो मुड्डा कलन मैथ्यू जैकब जिन्हें राजनीतिक दल से किससे संबंधित हैं, तो आपको यहाँ पे बता देना चाहते हैं कि ये कांग्रेस राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित हैं। तो यहाँ पे राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी अपना मारते हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसीलिए मैंने ऑप्शन भी यहाँ पे रख रखा है। कभी-कभी क्या होता है कि जल्दबाजी में स्टूडेंट कांग्रेस सिर्फ देखकर और टिक मार देते हैं और ध्यान नहीं देते हैं, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मैंने इसीलिए पूरा का पूरा नाम यहाँ पे ले रखा हुआ है। ये आपको बता देना चाहता हूँ, ये ऐसे कांग्रेस नेता है जो मेघालय के गवर्नर के रूप में भी थे, ठीक है, और साथ ही साथ राज्यसभा डिप्टी चेयरमैन के रूप में भी ये 80 के दशक में नियुक्त हुए थे और कई वर्षों तक एआईसीसी के सदस्य भी बने रहे। तो इनका निधन 9 जुलाई 2018 को कोयम्बटूर के पास इनका का जो केरला है वहाँ पे इनका निधन हो गया 90 साल की उम्र में। आगे बात कर लेते हैं 2018 के अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस की थीम क्या थी। ये यहाँ पे इसलिए भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे सिर्फ थीम की बात अगर की जाए तो ये क्वेश्चन संपूर्ण नहीं हो पाएगा। तो हम बात कर लेते हैं कि 2018 की थीम तो हम बता ही देते हैं आपको कि थीम यहाँ पे थी सस्टेनेबल सोसाइटीज थ्रू कॉरपोरेशन, ठीक है। बट यहाँ पे आपको ये भी जानना जरूरी है कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया कब जाता है। आपसे क्वेश्चन ये तो पूछेगा ही <clears throat> कि थीम क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट है, बट दिवस ये मनाया कब जाता है ये अभी ये भी आपको जानना जरूरी हो जाता है। तो ये दिवस आपको बता देना चाहता हूँ कि हर जुलाई के फर्स्ट सैटरडे को, याद रखें पहले शनिवार को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया जाता है, जिससे इसमें ये मोस्टली कोशिश की जाती है कि आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास को बढ़ावा मिल सके, ठीक है। तो इस साल की थीम हमने बताई दी कि सस्टेनेबल सोसाइटी थ्रू कॉरपोरेशन, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं ट्वेल्थ नंबर में।
आयरन मैन ट्रायल ट्रायथलॉग को पूरा करने वाली। तो यहाँ पे पहले ये जानना जरूरी है कि आयरन मैन ट्रायथलॉन है क्या, इसके तहत होता क्या है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसके तहत सर्वप्रथम तीन चीज़ें मेनली करनी होती हैं कि आपको 3.86 किलोमीटर स्विमिंग लेक और साथ ही साथ 180.25 किलोमीटर बाइक पैर और साथ ही साथ मैराथन टोटल 42.2 किलोमीटर के बाद ब्रेक के बिना जो पूरा करता है उसे ही बोला जाता है आयरन मैन ट्रायलॉग। तो सबसे ज़्यादा उम्र दराज पुरानी भारतीय महिला कौन सी है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे जानना ज़रूरी है, ये क्वेश्चन आ भी सकता है आपके सामने। तो अंजू खोसला ने ये पूरा का पूरा ट्रायलॉग कंप्लीट किया गया किया। इनकी महिलाओं में अगर स्थिति देखी जाए तो 336 है, तीन सौ छत्तीस टोटल महिलाओं में से एक सौ उन्नीसवीं इनकी रैंक एक तरीके से कहा जाए स्थान है। आगे देख लेते हैं, हाल ही में कस्तूरी रंजन समिति, ये one of the most important, इसे टिक कर लें क्योंकि इसका बार बार डेट बढ़ाई जा रही है, क्योंकि इन्हें अपनी रिपोर्ट सबमिट करनी थी इस बार अप्रैल में, बट फिर से डेट बढ़ाकर अगस्त कर दी गई है। तो ये जान लें आप कि कस्तूरी रंजन समिति की रिपोर्ट जब आएगी और अगर भारत सरकार ने इनकी रिपोर्ट को शामिल किया तो पूरी की पूरी शिक्षा प्रणाली चेंज हो जाएगी। तो मैंने हालांकि आंसर ही बता दिया आपको। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि कस्तूरी रंजन समिति की अवधि भारत सरकार द्वारा बढ़ा दी गई या किस उद्देश्य के लिए बनाई गई थी, तो नई शिक्षा नीति को तैयार करने के लिए बनाई गई थी। तो आपको यहाँ पे जानना ये भी ज़रूरी था। तो <clears throat> तो यहाँ पे ये भी जानना ज़रूरी है कि कस्तूरी रंजन आ, थे कौन। तो के कस्तूरी रंजन इसके अध्यक्ष हैं। जो टोटल ये उन्नीस सौ चौरानवे से 2003 के बीच में इसरो की अध्यक्षता इन्होंने की, इस वजह से भी ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इस बार इन्हें इन्हें 2000 सन 2000 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था, जो कि भारत का दूसरा सर्वाधिक सम्मान, मतलब दूसरा सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान माना जाता है। तो इन्हें 21 अगस्त तक का टाइम और दिया गया। पहले अप्रैल में आ, सर्वप्रथम तो इन्हें दिसंबर 2017 में अपनी रिपोर्ट सौंपनी थी, बट उसके बाद उसे बढ़ाकर अप्रैल 2018 किया गया, फिर से एक डेट बढ़ा दी गई और 31 अगस्त तक इन्हें सबमिट करने के लिए कहा गया है। ठीक है, कस्तूरी रंजन समिति नई शिक्षा समिति से। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पीछे के बैकग्राउंड तो जो था सो था ही। आगे बात करते हैं, ताशकंद में 2018 में IWF junior world weightlifting champion में 48 किलोग्राम वर्ग के किस भारतीय खिलाड़ी को कांस्य पदक जीता? तो आपको बता देना चाहता हूँ, झिल्ली दलबेहरा द्वारा कांस्य पदक जीता गया। कौन सा देश द्विवार्षिक विश्व शहर शिखर सम्मेलन डब्ल्यू सी एस 2018 के छठवें संस्करण की मेजबानी कर रहा है? तो आपको बता देना चाहता हूँ, सिंगापुर। ठीक है, सिंगापुर एक ऐसा देश है जो विश्व शहर शिखर सम्मेलन डब्ल्यू सी एस 2018 का मेज़बान कर रहा है। आपको यहाँ पे ये भी जानना जरूरी है कि विश्व शहर शिखर सम्मेलन डब्ल्यू सी एस 2018 की थीम क्या है। तो थीम ये है livable and sustainable cities with livable and sustainable cities embracing and future through innovation and collaboration. तो आपको यहाँ पे ध्यान देना जरूरी है कि लाइवेबल एंड सस्टेनेबल सिटीज़ इसका एक तरीके से थीम है 2018। इसमें सिटियों को थोड़ा मतलब अच्छे तरीके से रहने के लिए लाइवेबल रहे और सस्टेनेबल रहे, मतलब वहाँ पे ना ज़्यादा पोल्यूशन रहे, लोगों के रहने लायक रहे, इसलिए तो इसका यहाँ पे दो चीज़ें हमने डिस्कस कर ली, थीम और यहाँ पे कौन मेज़बानी कर रहा था। Winning life Sourav, think and succeed like Ganguly, ये one of the most important question है, आप याद रखें। यहाँ पे इस लेखक के बारे में पूछ सकता है कि इस बुक को किसने लिखा, तो विनिंग लाइक सौरभ, सौरभ गांगुली की यहाँ पे बात की जा रही है, winning like Sourav, think and succeed like Ganguly. तो इसके आपको बता देना चाहता हूँ अभिरूप भट्टाचार्य जी इसके लेखक हैं। इसमें पूरा का पूरा जो हिस्ट्री है हमारे क्रिकेट की उसके बारे में भी डिस्कस किया गया, सचिन तेंदुलकर के बारे में भी डिस्कस किया गया, इस तरीके से महेंद्र धोनी के बारे में भी यहाँ पे इस बुक में डिस्कस किया गया है। काफ़ी अच्छी बुक है, अगर आप पढ़ना चाहें तो बेटर रहेगा। आप बात कर लेते हैं इंद्रवती राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है, तो आपको बता देना चाहता हूँ इंद्रवती राष्ट्रीय उद्यान कई बार इस साल तो कई बार एग्जाम में देखने को मिला, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड भी कर दिया है। तो इंद्रवती राष्ट्रीय उद्यान, इंद्रवती नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। अगला बात करते हैं भारतीय पहला भारतीय पर्यटन मार्ट, ये फर्स्ट है, याद रखें, पहला भारतीय पर्यटन मार्ट किस शहर में आयोजित किया जा रहा है, तो आपको बता दूं इसका एक्चुअली आयोजन तो आ, हमारे न्यू दिल्ली में किया गया है, बट ये स्थापित होगा 18 सितंबर 2018 तक नई दिल्ली में पर्यटन मंत्रालय के द्वारा भारत पर्यटन मार्ट की मेजबानी की गई, ठीक है। लेकिन इसमें शामिल पर्यटन मंत्रालय ने इसमें हमारे फेथ जो एक आ, मतलब संस्था है उसको भी इसके तहत साझेदार बनाया गया है। फेथ का फुल फॉर्म है पर्यटन मंत्रालय ने फेडरेशन, फेथ यानी federation of association in Indian tourism and hospitality. Hospitality का मतलब होता है कि आप किस तरीके से सेवा प्रदान करते हैं, हॉस्पिटैलिटी यहाँ पे ये चीज़ है। तो फेथ याद रखें, फेथ के साथ साझेदारी कर। क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि भारतीय पर्यटन मार्ट में पर्यटन मंत्रालय के द्वारा किसके साथ साझेदार किया गया, तो फेथ याद रखें, F A I T H, faith, ठीक है, federation of association in Indian tourism and hospitality. आगे बात कर लेते हैं अट्ठानवे एशियाई खेल 2018 में भारतीय पुरुष की हॉकी टीम के नेतृत्व कौन करेगा, तो आपको बता देते हैं पी आर श्रीजेश ने। ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि आ, आजकल आप जानते हैं कि हॉकी को लेकर हमारे भारत में काफ़ी सारा कोई मूवीज़ भी वगैरह आ रही हैं। जब से अगर हम चक दे इंडिया की बात करें उसके पश्चात कई मूवी हमारे सामने आई और अभी लेटेस्ट मूवी सूरमा भी रिलीज़ हुई है।
तो इस तरीके से हॉकी के कई प्रकार से हमारा इंटरेस्ट बढ़ रहा है। क्वेश्चन भी हम देख रहे हैं कि कई सारे पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पे अठारहवीं एशियाई खेल 2018 भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नेतृत्व हमारे पी आर श्रीजेश जी करेंगे। हम आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि 18 अगस्त को जकार्ता और पैलेनबंग में इसका आयोजन किया जाएगा। ये शुरू होने वाला है ये खेल। तो आपको पता होगा जकार्ता किसकी राजधानी है, तो ये इंडोनेशिया की राजधानी है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं कि किस राज्य में हमने इसकी बात कर ली पहले ही, नॉर्थ ईस्ट मेघालय में इस साल नॉर्थ ईस्ट काउंसिल जिसके हमने अध्यक्ष की भी बात की, सारी कौन से मनोनीत करते हैं, सारी कुछ हमने यहाँ पे देख लिया है। किस राज्य सरकार में हाल ही में यहूदियों को धार्मिक, इसका पूरा का पूरा हमने बैकग्राउंड भी डिस्कस कर लिया। केरला ओ, गुजरात यहाँ पे आंसर सही है। केंद्रीय खेल मंत्रालय ने हाल ही में राष्ट्रीय स्तर पर तीर अंदाज गोहेला बोरे को पाँच लाख रुपए दिए, वो किस राज्य से संबंधित है? तो आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ असम राज्य से संबंधित ये हमारे तीरंदाज गोहेला बोरो जी हैं, ठीक है। बस आपको ये यहाँ पे जानना जरूरी है कि किस कोष से इन्हें पैसा दिया गया, तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय कल्याण कोष से इन्हें वित्तीय सहायता दी गई है। तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन डालने के पीछे हमारा मोटो यही है कि आपको ये जान लेना ज़रूरी है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय कल्याण कोष मेनली इनमें से किन खेलों को, या खेल नहीं एक तरीके से जाना जाए तो किनको किनको ये एक तरीके से वित्तीय सहायता प्रोवाइड कराता है, तो उनमें से एक है जो हमारे खिलाड़ी होते हैं उनको वित्तीय सहायता प्रोवाइड कराया जाता है। अगला क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट और चर्चा में भी काफ़ी ज़्यादा है, किस मोबाइल कंपनी ने नोएडा में दुनिया की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री या एक तरीके से मोबाइल फ़ोन फैक्ट्री स्थापित करने की बात की है? तो आपको बता दें साउथ कोरिया के आ, हमारे अभी साउथ कोरिया के जो राष्ट्रपति, दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति भारत में आए थे, मून जे इन ने नोएडा में, याद रखें नोएडा में सैमसंग के द्वारा, तो आप साउथ कोरिया सुनते ही आप समझ गए होंगे कि सैमसंग ही मोबाइल कंपनी है जो भारत में इस्टेब्लिश होने जा रही है। इससे बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से रोजगार पैदा होंगे। ये 2020 तक कंप्लीट होने की संभावना जताई जा रही है। और इसका कारखाना जो नोएडा में एक कारखाना स्थापित किया गया था उन्नीस सौ छियानवे में जो स्थापित किया गया था, उसी को एक ब्रॉड तरीके से पेश करके ये बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण भारत में ही अब सैमसंग बनाई जाएंगी, जो भी लेटेस्ट सारे फ़ोन हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए, और जिससे रोज़गार भी पैदा होगा। और एक तरीके से बहुत बड़ी सक्सेस मानी जा रही है हमारे पीएम मोदी की। आगे बात कर लेते हैं, कौन सा भारतीय खिलाड़ी राष्ट्रमंडल खेल संघ सीजीएफ के प्रतिष्ठित एथलीट सलाहकार आयोग में एशिया का प्रतिनिधित्व करेगा? तो आपको बता देना चाहता हूं दीपिका पल्लिकल ने, ठीक है, दीपिका पल्लिकल ये एक तरीके से भारतीय खिलाड़ी राष्ट्रमंडल खेल संघ में अपना प्रतिनिधित्व करेंगी, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, उड़ीसा सरकार ने राज्य में कैंसर देखभाल सुविधाओं के विकास के लिए किस संगठन के साथ साझेदारी की है? तो आपको बता दूं टाटा ट्रस्ट के साथ इन्होंने साझेदारी की है और ये स्थापित किया जा रहा है भुवनेश्वर जो उड़ीसा की राजधानी है, ठीक है।
आगे बात कर लेते हैं, ये मे बी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अभी अभी लॉन्च हुआ और अमरनाथ का आपने पता ही होगा कि अमरनाथ के यात्रियों को आ, उनको निकाला जा रहा है राहत कार्यक्रम के तहत। तो अमरनाथ यात्रा तीर्थयात्रियों के लिए, यात्रा जो तीर्थयात्री करते हैं के लिए केंद्रीय सुरक्षा सशक्त पुलिस बल, कौन सा ऐसा केंद्रीय सशक्त पुलिस बल है? कई सारे केंद्रीय सशक्त पुलिस बल हैं, आपको पता होगा। तो सीएपीएफ जो है, तो किसने साथी ऐप लॉन्च किया है, मेनली बात ये है। तो आपको बता देना चाहता हूँ सीआरपीएफ के द्वारा, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के द्वारा आ, ये साथी ऐप लॉन्च किया गया, जिससे आ, कहीं भी कोई भी दिक्कत में रहेगा, जो भी अमरनाथ यात्री हैं, अगर अमरनाथ यात्रा पे गए हैं, वहाँ पे कई सारा भूस्खलन इस तरीके की चीज़ें प्रॉब्लम आती रहती, कभी कभी बाढ़ की प्रॉब्लम, बारिश के समय मेनली ये लोग जाते ही हैं, तो किस तो उनके लिए, उनकी हेल्प के लिए ये साथी ऐप लॉन्च किया गया। तो आपको यहाँ पे दो तीन चीज़ें याद रखने की, साथी ऐप किसके लिए लॉन्च किया गया, अमरनाथ यात्रियों के लिए, और किसके द्वारा, तो सीआरपीएफ के द्वारा। आगे बात कर लेते हैं, हमने यहाँ पे ये एडीबी बैंक के बारे में पूरा का पूरा डिटेल में बात कर ली है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, ग्यारह जुलाई को, ये इसके बारे में भी बैकग्राउंड भी पूरा डिस्कस कर लिया। आगे बात कर लेते हैं, आ, उसके पश्चात खाद्य सुरक्षा और मानक फसाई के बारे में भी हमने पूरा का पूरा डिस्कस कर लिया है। एंड लोनली प्लैनेट के शीर्ष पाँच दो हज़ार अठारह के बेस्ट हमने बात कर ली है कि अजंता की गुफाएं, ठीक है। तो गाइज इसी तरीके से तो आप ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा और कोई सुझाव आपको देना हो तो आप दे सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट हम इसी वीक का नेक्स्ट पार्ट आपके साथ जल्दी डिस्कस करेंगे। तो आपको जैसा भी लगा हो लाइक शेयर, और आप चाहते हैं कि और भी लोग इसमें शामिल हो तो आप ज़रूर इसे शेयर करें। इसी तरीके से हमारे साथ बने रहें और अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट ज़रूर करें। मैं जीएस से रिलेटेड कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स हर उसके पश्चात आपके डाउट्स भी डिस्कस करूं। तो इसी तरीके से बने रहें। Thank you for watching our video. Thank you.